नमस्ते स्टूडेंट्स, paathshala Pandit में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ayus bhattacharya। आज हम देखेंगे कि data science क्या होता है। ठीक है, एक छोटा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं आज। तो टॉपिक लेते हैं introduction to data science. Okay, तो data science पहली बात मैं बताया तो ये बहुत बड़ा फील्ड है और ये जो फील्ड ये हर जगह पे लागू होता है, चाहे मेडिकल हो, हेल्थ केयर मेडिकल हो, एग्रीकल्चर हो, डिफेंस हो, सब जगह पे ये data science हम लागू कर सकते हैं। ओके, तो पहले एक काम करते हैं, इसका एक ऑफिशियल डेफिनेशन जो है वो देख लेते हैं। ठीक है, तो ऑफिशियल डेफिनेशन के अनुसार data science is a deep study of the massive amounts of data which involves extracting meaningful insights from raw, structured and unstructured data that is processed using the scientific method, different technologies and algorithms. तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि हम डेटा लेंगे, ठीक है, सोचो कोई भी डेटा हो, उस डेटा को लेंगे और उसको थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके और कुछ एल्गोरिदम्स उस पर लागू करके हम अलग-अलग इंसाइट्स, मतलब अलग-अलग उसमें से ट्रेंड्स जो है, पैटर्न्स जो है वो हम ढूंढेंगे और उसके बेसिस पर हम एक डिसीजन लेंगे। ठीक है, अगर अभी आपको समझ में ना आ रहा हो कोई बात नहीं, चाहते हैं कि एग्जांपल देख लेते हैं। ठीक है, तो data science को अप्रोच करने के लिए, ठीक है, data science में बेसिकली चार स्टेप्स होते हैं। ठीक है, उन चार स्टेप्स का भी देख लेते हैं। Asking the correct questions and analyzing the raw data, modeling the data using various complex and efficient algorithms, visualizing the data to get a better perspective, understanding the data to make better decisions and finding the final result. तो चलो एक काम करते हैं, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सोचो किसी ग्रॉसरी स्टोर में, ठीक है, किसी ग्रॉसरी स्टोर में हम देखते कि उधर का जो मैंगोज़ है वो मैंगोज़ कभी कभार ऐसा होता है कि ओवर स्टॉक करने से, मतलब बहुत ज़्यादा खरीदने से और वो सड़ जाता है। ठीक है, मतलब लोग ज़्यादा नहीं खरीद रहे पर हम दुकानदार जो है वो ज़्यादा खरीद कर रख रहा है और उसका लॉस भी हो रहा है क्योंकि सड़ रहा है ना। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए? तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें उस मैंगो का जो हमें डेटा है, ठीक है, जो लोग खरीद रहे हैं, उस जितने लोग खरीद रहे हैं उसका हमें डेटा लेना है। तो अब बात यह है कि सोचो हम ले रहे हैं कि डेज़, क्या-क्या हमें डेटा मिल रहा है पहले वो देखो। तो डेज़, फिर डेज़, नेक्स्ट है रेट ले लेते हैं, ठीक है, रेट एंड क्वांटिटी, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि कौन से दिन, सोचो फर्स्ट जनवरी से ही शुरू करते हैं, फर्स्ट जनवरी, फिर सेकंड जनवरी, थर्ड जनवरी, ऐसे करके हम नीचे जा रहे हैं अप टिल थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक। हर दिन हम उसका रेट जो है और उसका जो क्वांटिटी है वो हम नोट डाउन कर रहे हैं। तो फर्स्ट जनवरी में रेट थोड़ा ज़्यादा ही होता है क्योंकि तभी मैंगोज़ नहीं मिलते, तो मान लो, ठीक है, अभी मुझे एग्जैक्ट रेट तो नहीं पता, पर मान लो उसका जो रेट है वो है टू हंड्रेड, ठीक है, टू हंड्रेड पर डज़न, ठीक है, टू हंड्रेड पर डज़न। फिर इधर भी टू हंड्रेड, टू हंड्रेड ऐसे करके रेट चल रहा है। दिसंबर में भी टू हंड्रेड ही होता है, ठीक है। इस तरह से उसका रेट है और जो लोग तभी ख़रीद रहे हैं वो है इस क्वांटिटी में हम लिखेंगे। तो सोचो फर्स्ट जनवरी को सिर्फ दो डज़न बिका, फिर तीन डज़न, फिर ज़ीरो डज़न, फिर इधर इधर भी सोचो सिर्फ तीन डज़न, ठीक है। ऐसे करके हम सब कुछ इधर कैलकुलेट कर रहे हैं, कैलकुलेट नहीं मतलब नोट डाउन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया डेटा, ठीक है। ये है स्टेप वन, जहाँ पर हम करेक्ट मतलब जहाँ पर हम डेटा को देख रहे हैं सिर्फ। अब इसमें से हमें क्वेश्चंस पूछने हैं, ठीक है। क्वेश्चन हमारा एम क्या है कि जो आ, मतलब जो मैंगोज़ है वो सड़ने नहीं चाहिए। ऐसा ना हो कि हम ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं लेकिन लोग खरीद नहीं रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसलिए हमें क्वेश्चन पूछना है। अब इसमें हमें कौन से ऐसे कॉलम्स है जो हमें इसमें मदद करेगा, ठीक है। क्या ये मतलब ये जानने के लिए कि वो मतलब लोग कितना खरीद रहे हैं या मुझे कितना स्टॉक करना चाहिए, तब मैं रेट का कॉलम को देखूं या क्वांटिटी के कॉलम को देखूं, है ना, कि लोग क्या खरीद रहे हैं या क्या नहीं, कितना खरीद रहे हैं, वही मुझे देखना पड़ेगा ना, क्योंकि उसके बेसिस पर ही मुझे पता चलेगा कि मुझे कितना अपने दुकान में रखना है, कितना स्टॉक करना है। तो इस केस में रेट का कॉलम नहीं बल्कि क्वांटिटी का कॉलम हमें ज़्यादा यूज़फुल रहेगा, ठीक है, ज़्यादा हमें यूज़फुल रहेगा। तो इसलिए हम करेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे। ऐसा ना हो कि हम रेट के कॉलम से ही अभी हम एनालिसिस शुरू कर दें, नहीं, क्वांटिटी के कॉलम से हम शुरू करेंगे।
तो ये है करेक्ट क्वेश्चंस पूछना। तो जो सेकंड स्टेप है वो है कि modelling the data using various algorithms. Modelling का मतलब क्या है कि सोचो हमने ये इतने सारे डेटा ले लिए, मतलब 365 पॉइंट्स है अभी हमारे पास, 365 रेट्स है, 365 क्वांटिटीज़ है, करेक्ट। तो हमें इतने सारे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जनवरी महीना लेंगे, ठीक है, उसका एक एवरेज रेट ले लेंगे, ठीक है, या रेट भी नहीं, अभी तो हम रेट पकड़ भी नहीं रहे, हम उसका एवरेज क्वांटिटी ले लेंगे, ठीक है। तो एक नया टेबल जैसा बनेगा जहाँ पर मंथ, सोचो मंथ्स बनेंगे और सिर्फ क्वांटिटी रहेगा। तो उसका मतलब क्या हुआ कि इधर मंथ में सोचो पूरे जनवरी के महीने में जो क्वांटिटी है, ठीक है, पूरे जनवरी के महीने में जो क्वांटिटी है वो सोचो बिका है कि आ, ऐसे ही सोचो साठ, ठीक है, सिक्सटी डज़न बिके हैं। फरवरी में फोर्टी, फिर मार्च में, अभी मार्च धीरे धीरे शुरू हो रहा है, अप्रैल गर्मी की मौसम शुरू हो रही है, तो इधर 120, 180 ऐसे करके धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये कैलकुलेट करना, ठीक है, ये कैलकुलेट करना ये है स्टेप टू और इसे कहते हैं मॉडलिंग, ठीक है। अब हम ये तो सम कर रहे हैं इधर सिक्सटी, सिक्सटी का मतलब क्या है कि जितने सारे जितने सारे क्वांटिटी है मैंगो जनवरी के महीने में जितने सारे डजन्स बिके हैं मैंगो के, वो सब हम ऐड कर रहे हैं, तो सिक्सटी बन गया। फरवरी में फोर्टी है, मार्च में वन ट्वेंटी है। अब सोचो हम उसका मीन भी निकाल सकते हैं कि हर दिन का कितना एक एवरेज बिकता है, वो भी हम निकाल सकते हैं। तो इसे कहते हैं मॉडलिंग, ठीक है, इसे कहते हैं मॉडलिंग। तो ये था स्टेप वन डेटा। स्टेप टू क्या है, मॉडलिंग। स्टेप थ्री क्या है, स्टेप थ्री है विजुअलाइजेशन। अब बात यह है कि ये देखकर उतना हमें समझ में नहीं आ सकता है, ठीक है, ये देखकर हमें उतना समझ नहीं आ सकता है। तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें उसका ग्राफ बनाना पड़ता है, ठीक है, हमें उसका ग्राफ बनाना पड़ता है। तो ग्राफ कैसे बनाएंगे, वो भी उसके लिए बहुत सारे टूल्स हैं, ठीक है, ऐसे ऑनलाइन टूल्स मिलते हैं, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर ऐसे मिलते हैं, वो सब आपको बाद में समझ आ जाएगा। पर अभी के लिए बस ये मान लो या जान लो कि ग्राफ्स बनाने पड़ते हैं। तो इधर हम क्या बनाएंगे, इधर हम क्वांटिटी लिखेंगे और इधर हम लिखेंगे मंथ। तो ये है जन जनवरी, ये है फरवरी, ये है मार्च और ये है ये है अप्रैल, फिर ये है दिसंबर, ठीक है, ऐसे करके जा रहा है। तो जनवरी के महीने में सिर्फ सिक्सटी, ये सिक्सटी, ये one twenty, one eighty, sixty, one twenty, one eighty, ऐसे करके। तो जनवरी के महीने में सिर्फ कितना सिक्सटी, फरवरी में कम, मार्च में वन ट्वेंटी सीधे इधर, फिर 180, फिर हो सकता है कि और भी आगे जाए और भी ज़्यादा हो जाए 360, फिर और भी हो सकता है, ठीक है। फिर फिर से हम ऐसे करके धीरे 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 दिसंबर में कम हो जाएगा, करेक्ट। ऐसा ही होता है ना, जब आम बिकते हैं तो ऐसा ही कुछ ग्राफ दिखता है। तो इसे कहते हैं विजुअलाइजेशन, कि हम देख सकते हैं कि कितने आम बिक रहे हैं with the help of a graph, ठीक है। इसे कहते हैं विजुअलाइजेशन, ओके। तो थर्ड स्टेप भी हमें समझ में आ गया कि विजुअलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। अब इसी विजुअलाइजेशन के हिसाब से हम प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसी विजुअलाइजेशन के सहारे हम प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं कि अगले साल जो आम बिकेंगे उसका ग्राफ भी कैसे दिखेगा, उसका ग्राफ भी इसी के सिमिलर दिखेगा ना। आज ये 2023 चल रहा है तब ऐसा ग्राफ दिख रहा है, 2024 में भी ऑलमोस्ट सिमिलर ग्राफ दिखेगा, 2025 में भी ऑलमोस्ट सिमिलर ग्राफ दिखेगा। ऐसा नहीं होगा कि 2024 में जनवरी में सबसे ज़्यादा आम बिक रहे हैं, अप्रैल मई के महीने में सबसे कम आम बिक रहे हैं, नहीं, तभी भी ऐसा ही ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट है। हो सकता है कि इधर अभी 2023 में ऐसा है तो हो सकता है कि 2024 में कुछ इस प्रकार का ग्राफ दिखे एटमोस्ट ऐसे, ठीक है, ऐसा कुछ तो एक ग्राफ दिखे बस। पर जो स्ट्रक्चर है, मतलब एक पैटर्न जो है कि अप्रैल मई के महीने में बढ़ रहा है और दिसंबर जनवरी के महीने में कम हो रहा है, ये सेम ही रहेगा। तो इस तरह से हम प्रेडिक्शन भी कर सकते हैं विजुअलाइजेशन के सहारे। तो ये हुआ विजुअलाइजेशन। अब चौथा जो स्टेप है वो है डिसीजन टेकिंग, ठीक है। अब बात यह है कि ठीक है, इतना सब मेहनत तो हमने किया, पर हमने क्यों किया? डिसीजन लेने के लिए कि कितने, कौन से महीने में कितना हमें स्टॉक करके रखना है, ठीक है। तो इस ग्राफ के सहारे अब हम डिसीजन लेंगे कि जनवरी के महीने में 60 बिक रहे हैं ना आम, तो हम कुछ 80 स्टॉक करके रखेंगे जनवरी के महीने में, 80 डज़न। फरवरी के महीने में हम कुछ 50 डज़न स्टॉक करके रखेंगे। मई में थोड़ा ज़्यादा, अप्रैल में और भी ज़्यादा, मई जून के महीने में सबसे ज़्यादा हम स्टॉक करके रखेंगे। तो ये अब इस ग्राफ के सहारे हम डिसीजन ले सकते हैं। तो ये हमें है हमारा फोर्थ पॉइंट या फोर्थ स्टेप, जो है कि understanding the data to make better decisions and finding the final result. तो फाइनल रिजल्ट क्या हुआ? फाइनल रिजल्ट यही हुआ कि जनवरी के महीने में हमें एक अंदाज़ा पता चल गया कि कितना स्टॉक करना है, फरवरी के महीने में भी पता चल गया, हर महीने के हिसाब से हमें पता चल गया कि कितना स्टॉक करके रखना है। ओके, तो ये होता है पूरा data science, ठीक है। ये होता है पूरा एक प्रोसेस data science का, ठीक है। तो अब बात ये आती है कि जब हम data science पढ़ते हैं तब एक ग्राफ हमारे आंखों के सामने आता है, ठीक है। वो ग्राफ अभी आपको दिख रहा होगा।
तो अभी हम इस पिक्चर में देख सकते हैं कि data science के तीन मेजर कंपोनेंट्स होते हैं। एक होता है डेट, एक होता है कंप्यूटर साइंस, एक होता है मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स और एक होता है डोमेन नॉलेज, ठीक है। तो सबसे पहले मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स को, स्टैटिस्टिक्स को देख लेते हैं, उसका ऑफिशियल डेफिनेशन देख लेते हैं। To collect and analyse the numerical data in a large amount and find meaningful insights from it. इसका मतलब क्या हुआ? तो मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स हमें क्यों लगता है, ये इधर डिफाइन किया गया है। तो ऑफ कोर्स जैसे मैंने उस ग्राफ में दिखाया था या उस डेटा में दिखाया था कि हमें पूरा उस क्वांटिटी का सम लेना पड़ता है और फिर उधर हमें मतलब जैसे हमने उस सेकेंड स्टेप में किया था उधर हमें लिखना पड़ता है। तो इसके लिए हमें मैथ्स की ज़रूरत है, स्टैटिस्टिक्स की ज़्यादा ज़रूरत है एक्चुअली, क्योंकि हमें कभी कभार एवरेज भी लेकर लेना पड़ता है, मीडियन, मोड, ये सब लेना पड़ता है। पर मैथ्स भी ज़रूरत होता है क्योंकि कभी कभार हमें लीनियर अलजेब्रा, ठीक है, ये सब भी हमें ज़रूरत पड़ती है। ये सब कैसे ज़रूरत पड़ती है ये फ्यूचर में आपको पता चल जाएगा। अभी के लिए हम एक बस इंट्रोडक्शन ही देख लेते हैं, एक जस्ट सिंपल नॉलेज ही ले लेते हैं। फिर सेकंड जो है वो है computer science. To understand algorithms, data structures and optimization techniques, ठीक है। तो कंप्यूटर साइंस इसलिए हमें ज़रूरत पड़ती है क्योंकि ये जो डेटा है, ठीक है, ये जो डेटा है ये से हमें कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के सहारे हमें उसका एनालाइज करना पड़ता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम अभी तो फिर भी ये सिर्फ 365 डेटा पॉइंट्स थे, लाखों या हज़ारों लाखों या कभी कभार करोड़ों ऐसे डेटा पॉइंट्स आ सकते हैं। तो तब हम ऐसा तो नहीं कि हाथ से लिख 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 कर हम उसका सम कर रहे हैं, उसका मीडियन निकाल रहे हैं, उसका एवरेज निकाल रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। कंप्यूटर लैंग्वेजेस की ज़रूरत होती है। तो इधर अलग अलग लैंग्वेजेस होता है, अलग अलग टेक्नोलॉजीज़ होता है। जैसे कि आर एक मेजर लैंग्वेज जो है वो है आर लैंग्वेज, ठीक है। कुछ देर बाद ही आपको पता, कुछ ऐसे लेक्चर्स बाद ही आपको पता चल जाएगा कि हम कैसे आर लैंग्वेज के सहारे हम ऐसे एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है, ऑन कंप्यूटर, ओके। तो इसलिए कंप्यूटर साइंस की ज़रूरत पड़ती है। बट लास्ट जो आता है वो है डोमेन नॉलेज। पहले इसका ऑफिशियल डेफिनेशन देख लेते हैं। To understand the context and subject matter of the data being analyzed. Without domain knowledge, data scientists may struggle to ask relevant questions, interpret results accurately, or provide actionable insights.
तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि डोमेन नॉलेज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें एक डिसीजन भी लेना है, ठीक है। जैसे कि उस मैंगोज़ के केस में पहला डिसीजन हमने ये लिया था कि हमें रेट का कॉलम लेना है या हमें क्वांटिटी का कॉलम लेना है। अब जिसे मैंगोज़ के बारे में कुछ ना पता हो, ग्रॉसरी स्टोर के बारे में कुछ ना पता हो, वो तो ढंग से वो डिसीजन ही नहीं ले पाएगा। या ये तो ठीक है, ये तो हम डेटा में डिसीजन ले रहे थे। फाइनल रिजल्ट जब हम देख रहे थे कि इस तरह से ग्राफ बन रहा है, तब अगर किसी को उतना नॉलेज ना हो मैंगोज़ के बारे में, तब वो सोचेगा कि एकदम, या सिर्फ मैंगोज़ के बारे में नहीं, सिर्फ स्टोर्स के बारे में भी कि कैसे हम ग्रॉसरी स्टोर में हम ऐसे ख़रीदारी करते हैं, अगर उसके बारे में नॉलेज ही ना हो तो हम डिसीजन कैसे ले पाएंगे। सोचो किसी को नॉलेज नहीं है तो वो क्या डिसीजन लेगा कि हाँ जनवरी में, सोचो जनवरी में मुझे पता अभी याद नहीं आ रहा है कि कितना हमने कैलकुलेट किए थे, पर सोचो जनवरी में सिर्फ तीस डज़न बिक रहे थे, तीस नहीं सॉरी साठ डज़न बिक रहे थे, हाँ अभी याद आया, तो सिक्सटी डज़न बिक रहे थे हम। तो जो अभी डिसीजन ले रहा है, अगर वो जानता है कि कैसे ग्रॉसरी स्टोर काम करता है, तो वो क्या बोलेगा कि एग्जैक्ट सिक्सटी नहीं और भी थोड़ा ज़्यादा लेते हैं, क्योंकि ऑफ कोर्स ऐसा ना हो कि दुकानदार मतलब ऐसे कस्टमर्स आए और उसे देख और उसे दिखे कि कुछ नहीं बिक रहा है अभी या कुछ नहीं दिख रहा है, सब ख़त्म हो चुके हैं, तो उसका ही लॉस होगा। लेकिन जो इसके बारे में कुछ नॉलेज ही नहीं है, जिसे इस डोमेन के बारे में, मतलब इस ग्रॉसरी स्टोर एक डोमेन हो गया, इसके बारे में नॉलेज ही नहीं है, वो बोलेगा कि ठीक है सिक्सटी इधर बिक रहे तो सिक्सटी ले लो, फरवरी में फोर्टी बिक रहे थे फोर्टी खरीद लो। इस तरह का डिसीजन लिया जाएगा अगर उसे डोमेन नॉलेज ना हो। इसलिए data science में कंप्यूटर साइंस तो ज़रूरी है, मैथ्स एंड स्टैटिस्टिक्स तो ज़रूरी है, पर तीसरा जो कंपोनेंट है वो है डोमेन नॉलेज, ये भी बहुत ज़रूरी है। नहीं तो ये दोनों से कुछ, सिर्फ इन दोनों के सहारे डिसीजंस नहीं लिए जा सकते। डोमेन नॉलेज होना भी ज़रूरी है। उस जिसके बारे में हम स्टडी कर रहे हैं, जिसके बारे में हम इतना एनालाइ-, एनालिसिस कर रहे हैं, उसके बारे में नॉलेज होना भी ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही था, इंट्रोडक्शन में इतना ही अभी काफ़ी है। तो अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप हमारे इस वीडियो को हमारे paathshala Pandit के वेबसाइट से देख रहे हैं तो फिर मैंने इधर पीपीटीज़ भी शेयर कर दिए हैं और एक पीडीएफ भी शेयर कर किया है जहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस जो पूछे जा सकते हैं एग्ज़ाम में वो मैंने शेयर कर दिया है, तो उसे देख लेना, सॉल्व कर लेना। ओके, तो चलिए फिर आज के लिए thank you very much.